Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ Beetroot रायते की रेसिपी शेयर करेंगे। ये हेल्थी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। यदि आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक चुकंदर लिया है। चुकंदर को हमने छील कर उबाल लिया था। ठंडा हो जाए तब आप इसे कद्दूकस से ग्रेट कर लीजिए। यहाँ पर हमने 200 ग्राम दही लिया है। ग्रेट किए हुए चुकंदर को हम दही में डाल देंगे। अब इसमें एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर हमने भुना हुआ जीरा लिया है। नमक डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दही आप ज़्यादा खट्टी मत लीजिएगा, फ्रेश दही में ही आप रायता बनाइए। आप चाहें तो यहाँ पर काला नमक भी डाल सकते हैं। ये लीजिए, रायता हमारा बनकर तैयार हो गया। अब हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। गैस पर तड़का पैन रखेंगे, उसमें हम एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी गर्म हो जाएगा तब ए-, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों के दाने और एक चुटकी हींग हमने डाल दी है। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है। अब इसमें हम कुछ करी पत्ते डालेंगे। तड़का हमारा बनकर तैयार है। रायते पर हम ऊपर से तड़का डाल देंगे। और लीजिए, Beetroot raita बनकर तैयार है। फ्रिज में इसे आप एक घंटे के लिए ठंडा होने रख दीजिए। ठंडा ठंडा रायता आप सर्व कीजिए। तो कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको हमारी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you.